Hi friends, welcome back to my channel ग्यान वीडियोज हर किसी को पतले और छोटे लिप्स पाने की चाहत रहती है खास कर महिलाओं को क्योंकि अगर किसी व्यक्ति के लिप्स छोटे और पतले हो तो उनके चेरे की खूपसूरती में चार चान लग जाते हैं वफिक्षिप के लिप्स पाने के लिए बहुत लोग तो सर्जुरी तक करवाते हैं लेकिन ये सर्जुरी बहुत ही एक्सपेंसिव होती हैं और सबसे बड़ी बात इसको करवाने के बात बहुत कॉम्प्लिकेशन भी आते हैं बट believe me friends इसके लिए आपको बहुत जादा परिशान होने की जरूरत नहीं है जी हाँ friends आज मैं आपको कुछ आसान सी चार ऐसी exercises बताऊंगी जिससे कि आप अपने lips को बहुत ही सुन्दर पतले और छोटे आसानी से कर सकते हैं पूरी जानकारी पाने के लिए इस वीडियो को बिना स्किप की लाज सक जरूर देखिएगा पर इससे पहले मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और इस बेल आइकन को क्लिक करें जिससे आप हमारे वीडियो को सबसे पहले देख पाएं चलिए देखते हैं ये एक्सेसाइजर करनी कैसे हैं इस एक्सेसाइज में आपको अपने मूँ से आश्चर चकित अल्फाबेट ओ को प्रनाउंस करना है फिर अपने लिप्स को इस तरह से अंदर की तरफ करें और अपने मूँ को हलका सा खुला रखें अब ऐसा करते हुए साथ में जितना हो सके स्माइल करने की कोशिश करें अब इस पोजिशन में 10 सेकेंड के लिए होल्ड करें और फिर अपना मूँ बंद कर लें और फिर नॉर्मल पोजिशन में आ जाएं इस एक्सेसाइज को आपको 3 से 5 बार रिपीट करना है ये एक्सेसाइज न सिर्फ लिप्स की खूपसूरती को बढ़ाती है बलकि ये फेस को भी सुन्दर बनाने के लिए बहुत ही अच्छी एक्सेसाइज है इस एक्सेसाइज को रेगलर करने से आपको बहुत ही जल्दी रिजल्द नजर आएगा इस एक्सेसाइज से आपके फेस और लिप्स की मसल्स में बलड सरकूलेशन अच्छा होता है ये एक्सेसाइज करना बेहद आसान है और आप इसे डेली ब्रश करने के बाद करते होंगे पर आपको इसके बेनेफिट्स के बारे में शायदी पता होगा तो आएए देखते हैं इस एक्सेसाइज को कैसे करेंगे सबसे पहले अपना मूँ बंद कर ले और अपने मूँ में हवा भर ले हवा भरने के बाद आप इस तरह से एक गाल से दूसरे गाल की तरफ मूँ करें जैसे कि आप पाने का कुला करते टाइम करते हैं इसे 30 से 40 सेकेंड तक करें अब अपने मूँ को नॉर्मल पोजिशन में ले आएं इस एक्ससाइज को 10 से 12 बार रिपीट करें अब हमारी थर्ड एक्ससाइज है फिंगर प्रेस एक्ससाइज सबसे पहले अपने मूँ को बंद रखें याने आपके दांत नहीं दिखने चाहिए पर ध्यान रहें आपके लिप्स को अंदर की तरफ न खीचें अब अपने दोनों हातों की इंडेक्स फिंगर को लिप्स के कॉर्णर में रखें और फिर इसी पोजिशन में जितना हो सके स्माइल करने की कोशिश करें पर आपका मूँ बंद रहना चाहिए अब आप इस पोजिशन में 10 सेकेंड के लिए होल्ड करें फिर नॉर्मल पोजिशन में आ जाएं इस एक्ससाइज को आप 15 से 20 बार रिपीट करें ये एक्ससाइज आपके लिप्स में एक्सस फेट को कम करने में मदद करती है चलिए अब लास एक्ससाइज यानि फोर्थ एक्ससाइज है फिश फेस एक्ससाइज ये एक्ससाइज आपने बच्पन में खूप की होगी और ये exercise हमारे lips को छोटा कर सही shape देने में मदद करती है और इससे lips के आसपास के muscles को मजबूती मिलती है तो आईए देखते हैं इसे कैसे करेंगे सबसे पहले अपने दोनों गालों को अंदर की तरफ जितना हो सके खीचें जैसे कोई चीज आप चूस रहे हो अब अपने होटों को बाहर की और इस तरह से निकालें इससे आपका चेहरा फिश के जैसे दिखाई देगा अब आप इसी position में 25-30 second तक hold कगे रखें फिर normal position में आ जाएं इस exercise को आप 15-20 बार repeat करें lips का shape सही करने के साथ-साथ ये chicks और jaws के लिए बहुत ही अच्छी exercise है क्योंकि इसे करने से आपके chicks और jaws में खीचाव महसूस होता है friends अगर आप इन exercises को यदि नियमित रूप से करते हैं तो आपको इसका result जल्द ही 7 दिनों में नज़र आने लगेगा आप भी celebrities की तरह पतले, छोटे और सुन्दर होट आसानी से कर सकते हैं वो भी बिना किसी surgery के और अपने चेहरे की खुबसूरती को बढ़ा सकते हैं ओके थैंक्यू friends, I hope मेरा ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा बाया friends, जल्दी मिलते हैं नए वीडियो के साथ